जैहंद, मैं हूँ असी मरुन, additional DG112 आज कोरोना वाइरस का खत्रा उत्रपदेश में भी प्रकट हो चुका है आप PRV में कार करते हुए सारजनी स्थानों पर रहते हैं और अनेक लोगों से मिलते हैं ऐसे में आपको इस बिमारी से खत्रा हो सकता है जिसके लिए जरूरी है आपका सजब होना सबसे पहले आवशक है यह समझना कि करोना वाइरस कैसे फैलता है जब कोई पीडित व्यक्ति छींकता है या खासता है तो छोटी-छोटी बूंदे निकलती हैं और यह हमारी आँख, नाँख या मूं में चली जाएं तो इसका वाइरस हमारे अंदर प्रवेश कर जाता है किसी पीडित व्यक्ति का थूक या च्छींक की बुंदे उनके हाथ दर्वाजे के हैंडल आदी पर लग सकती है और अगर आप इने चुएं और फिर अपना हाथ अपनी आँख या मूँ पर ले जाएंगे तो वाइरस प्रवेश कर सकता है वाइरस विभन प्रकार के होते हैं और 48 भेंटे तक वस्तों पर जीवित रह सकते हैं इसलिए जरूरी है यह 5 सावधानियां बरते हैं सबसे पहले अपने आपको साफ स्वच्छ रखें हाथों को जल्दी-जल्दी साबून से धोये या हैंड सैनिटाइजर का इस्तमाल करें ताकि किसी भी तरह का संक्रमन आप तक ना पहुंचे प्यारवी पे जब आपकी शिफ्ट खतम हो तो प्यारवी के सामने का डैशबोर्ट, हैंडल, स्टेरिंग सब को अच्छे से साफ करें जिससे कि आने वाले साथी को कोई इन्फेक्शन ना हो छीख रहे या खासने के दौरान अपने मूँ को टिशू पेपर या रुमाल से धाके और इस्तमाल करने के बाद टिशू को किसी बंद कुड़दान में फिके यदि टिशू पेपर या रुमाल ना हो तो हाथ में ऐसे ना छीखे क्योंकि आपके हाथ दूसरों तक संक्रमन फ्हला सकते हैं बेटर है कि आप अपने कपड़े की बाँ पर छीखे ऐसे यदि कोई छीख रहा है या खास रहा है तो एक से दो मिटर की दूरी बना करके रखे और उनको मास दें ताकि आने लोग सुरक्शित रह सके आप उनसे हाथ ना मिलाए और गले ना मिले अगर आपको उनकी सहयता करनी है तो अपने मूँ पर मास्क पहले लगा ले साहता करने के बाद साबुन से हाथ मूँ धोले अपनी आख, नाख और कान को साफ हाथों के लावा नाचवे यदि आपको खांसी, जुखाम या सांस लेने में समस्या हो रही है तो तुरंट डॉक्टर से संपर करें इन सभी बातों को ध्यान में रखें अगर हम सजग हैं तो इस बीमारी से बचना कोई मुश्किल काम नहीं है सरकार, विशेशकर, स्वास्तुभाग सारे कदम उठा रहा है और किसी तरह के पैनिक की जरुवत नहीं है आप सुरक्षित रहे, अपने आसपास के लोगों को सुरक्षित करने में सहयोग करें धन्यवाद, जैहित